और हम आ जाते हैं अपनी जावा सर्वर की डिस्कशन पे, ठीक है। हमारे पास दस मिनट है आखिरी के। इस दस मिनट में मैं चाहता हूँ कि हम छोटी सी चीज़ जो है ना डिस्कस कर लें। अच्छा, हम लास्ट क्लास में ये बात अच्छी तरह डिस्कस कर चुके हैं कि सर्वर is a software, ठीक है। सर्वर जो है वो हार्डवेयर नहीं है, सर्वर जो है वो एक अदद सॉफ्टवेयर है जो किसी क्लाउड की मशीन में रन हो रहा होता है, ठीक है, या मेरे घर में कोई मशीन हो उसमें भी रन हो सकता है, ठीक है। अच्छा, अगर वो मेरे लोकल नेटवर्क पे है तो सिर्फ मैं उसको एक्सेस कर सकता हूँ, ठीक है, बाहरी लोग उसको एक्सेस नहीं कर सकते। अगर वो किसी ऐसे नेटवर्क पे है जो इंटरनेट से जुड़ा हुआ है और उसके पोर्ट्स ओपन है, ठीक है, तो सब लोग फिर उसको एक्सेस कर सकते हैं, जैसा कि हरीको या गूगल क्लाउड या अमेज़न का क्लाउड। अच्छा, तो अब आप इमेजिन करें कि एक तरफ सर्वर जो है ना आपका, ये क्लाउड में आपके सर्वर एक तरफ आ चुका है। अच्छा, और दूसरी तरफ जो एक क्लाइंट है जो क्या कर रहा है, उस सर्वर को रिक्वेस्ट कर रहा है। अच्छा, इस सूरत में जो रिक्वेस्ट है ना उसका एक हमारे पास तरीका होता है। तरीका क्या होता है, यानी एक रूल होता है, या उसको आप आ, कह सकते हैं कि एक कन्वेंशन है, ठीक है, एक कन्वेंशन है ये कि जब भी कोई क्लाइंट रिक्वेस्ट करेगा सर्वर को तो वो रिक्वेस्ट चार तरह की होगी, ठीक है। उस रिक्वेस्ट की जो टाइप होगी या मेथड भी उसको कहते हैं, वो चार तरह की होगी। नंबर एक होगा गेट। गेट उस सूरत में होगा कि क्लाइंट, ये रिक्वेस्ट याद रखिएगा क्लाइंट कर रहा है, सर्वर अपनी रिक्वेस्ट कर रहा है, ठीक है, सर्वर कुछ भी नहीं बोल रहा, सर्वर खामोश है। जब तक उससे पूछा नहीं जाएगा सर्वर कुछ भी नहीं बोलेगा, सर्वर बिल्कुल खामोश रहेगा। मिसाल के तौर पे इसको आप ऐसे समझें जैसे लास्ट क्लास में हमने होटल की एग्जाम्पल ली थी कि होटल में जब जाता हूं मैं या मैं किसी रेस्टोरेंट में जाता हूं तो मैं गेस्ट हूं और वो मेरा होस्ट है, ठीक है। तो होटल समझें या रेस्टोरेंट को समझें आपके सर्वर है वो। अच्छा, जब तक मैं खुद नहीं जाता रेस्टोरेंट में, रेस्टोरेंट वाला मेरे घर खुद से नहीं खुद से नहीं आता, या तो मैं उसको बोलूंगा कि भाई खाना भेज दो मुझे, या तो मैं जाऊंगा खुद, ठीक है ना, खुद से नहीं आएगा वो। तो इसी तरह सर्वर भी है, सर्वर से जब तक कुछ पूछा नहीं जाएगा वो जवाब नहीं देगा, ठीक है। अच्छा, फिर जब भी पूछा जाएगा सर्वर से कुछ तो क्लाइंट जो है वो क्या बताएगा, रिक्वेस्ट की अपनी टाइप बताएगा, या उसको मेथड भी कहते हैं, एक ही बात है। नंबर वन टाइप है या नंबर वन मेथड है गेट। जब भी क्लाइंट को कोई चीज गेट करनी होगी सर्वर से, कुछ मांगना होगा, तो वो गेट की रिक्वेस्ट करेगा। मिसाल के तौर पे जब आप गूगल डॉट कॉम लिखते हैं <coughs> जब आप गूगल डॉट कॉम लिखते हैं जाके ब्राउज़र पे अपने तो क्या होता है कि एक गेट की रिक्वेस्ट जाती है। और ये बात नोट करने वाली है कि ब्राउज़र में आप कुछ भी टाइप करके एंटर जब करते हैं, ब्राउज़र के जो एड्रेस बार की बात हो रही है अभी यहाँ पे, ठीक है, उसमें टाइप करके जब आप एंटर करते हैं तो वो गेट की रिक्वेस्ट करता है। गूगल डॉट कॉम के सर्वर पे गेट की रिक्वेस्ट जाती है, तो वहाँ से पूरा गूगल डॉट कॉम का पेज आपके पास आ जाता है। अच्छा, दूसरी टाइप होती है रिक्वेस्ट की पोस्ट, ठीक है, क्लाइंट ये रिक्वेस्ट कर रहा है और क्लाइंट रिक्वेस्ट कर रहा है पोस्ट की, किसको कर रहा है? सर्वर को। अच्छा, क्लाइंट उस हमेशा उस सूरत में करेगा पोस्ट की रिक्वेस्ट जब क्लाइंट को कुछ भेजना होगा सर्वर पे, ठीक है, या कोई नई रिसोर्स क्रिएट करनी होगी सर्वर पे। मिसाल के तौर पे जब आप फेसबुक में कोई भी चीज टाइप करते हैं और पोस्ट का बटन दबाते हैं, ठीक है, पोस्ट असल में इसी से निकला है, जो फेसबुक वालों ने नाम रखा है ना कि भाई आप फेसबुक पे क्या कर रहे हैं, तो मैं पोस्ट कर रहा हूँ, तो वो पोस्ट असल में इसी से इंस्पायर हो गया उन्होंने रखा है, क्योंकि जो रिक्वेस्ट जाती है वो भी पोस्ट की रिक्वेस्ट होती है, ठीक है, तो इससे आप रिलेट कर सकते हैं, याद रहेगा। तो जब भी मुझे कोई चीज सर्वर पे भेजनी होती है, सही है, तो मैं उसको कौन सी रिक्वेस्ट के जरिए भेजता हूँ? पोस्ट की रिक्वेस्ट के जरिए। मिसाल के तौर पे मुझे कोई फोटो, प्रोफाइल फोटो अपनी अपलोड करनी है सर्वर पे, सही है, मैं किसी वेब पेज पे गया, मैंने ओपन किया वेब पेज, मैंने अपनी प्रोफाइल पिक्चर पे जाके क्लिक किया और मैं नई प्रोफाइल पिक्चर अपलोड कर रहा हूँ, तो वो क्या होगा, सर्वर पे पोस्ट हो रही होगी वो चीज, ठीक है। अच्छा, इसी तरीके से एक रिक्वेस्ट होती है पुट। जो पुट की रिक्वेस्ट है वो हम कब भेजते हैं कि कोई एग्जिस्टिंग रिसोर्स जो सर्वर पे मौजूद है, एग्जिस्टिंग रिसोर्स, उसको मॉडिफाई करना होता है जब, तो हम पुट की रिक्वेस्ट करते हैं। मिसाल के तौर पे मेरी जो पूरी प्रोफाइल का जो ऑब्जेक्ट है मेरा, ठीक है, नाम भी है उसमें, मेरा रोल नंबर है, मेरी क्लास है उसमें, मेरा एड्रेस है, ठीक है, तो उसमें मैंने अपना एड्रेस अपडेट करना है, ठीक है, तो हम पुट की रिक्वेस्ट करते हैं। अच्छा, ये स्टिल मैं बता रहा हूँ कन्वेंशन है, ये जरूरी नहीं है कि आप पुट की करेंगे तभी आपका काम होगा, आप सारा काम गेट से भी कर सकते हैं, सारा काम पोस्ट से भी कर सकते हैं, लेकिन ये कन्वेंशन है। इससे क्या होता है, जो कोड लिखने वाला है उसको भी आसानी होती है, कल को जो कोड को मॉडिफाई करेगा उसको भी आसानी होती है, फिर रास्ते में जो राउटर्स वगैरह जितने भी आते हैं उनको भी पता चल रहा होता है कि अच्छा ये कोई चीज लेकर जा रहा है या कुछ चीज लेकर आ रहा है, ठीक है, तो वो भी अकॉर्डिंगली फिर उसको ट्रीट करते हैं, ठीक है। फिर आ, तो इस तरह से मामलात चल रहे होते हैं। अच्छा, तो नंबर थ्री हमारा जो हमने देखा वो देखा हमने पुट की रिक्वेस्ट, जो कि अपडेट करने के काम आती है, कोई भी एग्जिस्टिंग चीज हो उसको अपडेट करनी है आपने, उसके काम आती है। नंबर फोर टाइप जो है वो है डिलीट, के सर्वर से कोई भी रिसोर्स आपने डिलीट करनी है तो उसके वो काम आती है। मिसाल के तौर पे कोई पोस्ट आप कर चुके थे, ठीक है, उस पोस्ट को मुकम्मल तौर पे आप डिलीट करना चाहते हैं, तो आप डिलीट का जब बटन प्रेस करेंगे ना तो यहाँ से रिक्वेस्ट जो जाएगी वो कौन सी होगी, डिलीट की रिक्वेस्ट होगी वो, ठीक है। या कोई पोस्ट आप कर चुके थे, उसको मॉडिफाई करने के लिए जब आप क्लिक करेंगे ना एडिट और उसके टेक्स्ट को आप चेंज करेंगे और तो कौन सी अपडेट जाएगी? अपडेट की रिक्वेस्ट जाएगी, जो उसको पुट भी कहते हैं। तो हमने क्या देखा? नंबर एक गेट पोस्ट पुट और डिलीट ये चार तरह की बेसिक जो रिक्वेस्ट है वो चार तरह की है। इसके अलावा भी एक दो तरह की होती है, लेकिन वो अभी हमारा मकसद नहीं है। हमारा मकसद है बेसिक चीज़ पहले हम समझ लें। अच्छा और इसमें भी ये बात याद रखें कि ज़रूरी नहीं है कि जहाँ पे पोस्ट करना है वहाँ पे आप पोस्ट करेंगे जब ही काम होगा। आप गेट से भी सारे काम कर सकते हैं, लेकिन ये तरीका नहीं है। तरीका ये है कि जहाँ पे जिस मेथड की ज़रूरत है वही मेथड आप इस्तेमाल करें। सही है, प्रॉपर तरीका ये है। अच्छा एक तो ये बात हो गई। अच्छा दूसरी बात, अब ये टॉपिक यहाँ पे कंक्लूड हो गया कि रिक्वेस्ट की मेथड्स या टाइप्स कौन सी होती हैं। अच्छा हर रिक्वेस्ट के अंदर एक अदद बॉडी होगी, सही है, और एक अदद उसका हेडर होगा, हर रिक्वेस्ट के अंदर होगा ये, ठीक है। अच्छा sir can show syntax of get post method. अभी ये गेट पोस्ट मेथड हम सब करके देखेंगे। हम जो अभी सर्वर हम लिख चुके हैं ना, अगर आप जो लास्ट क्लास में हमने कोड लिखा था उसमें आप देखेंगे तो उसमें चार रिक्वेस्ट बनाई हुई है मैंने गेट की। मतलब मेरा जो सर्वर है जो मैंने लास्ट क्लास में लिखा था उसमें वो चार गेट की रिक्वेस्ट को हैंडल कर सकता था, वो एक ऐसा सर्वर हमने लिखा है, ठीक है। तो आप अगर उसको देखेंगे तो आपको चार उसमें डॉट गेट डॉट गेट चार नजर आएगा। अच्छा पुट
सर आपने कहा था कि वो कोड भी डिस्कस करेंगे अभी आप।
असल में आज टाइम हमारा जो है ना ओवर हो गया, तो हम ये दो छोटी मोटी थ्योरी हम कर लेते हैं, वो फिर हम इंशाल्लाह जब भी कोड में आएंगे तो कोड डिस्कस करके फिर आगे बढ़ेंगे।
चलें ठीक है।
चार टाइप हमने डिस्कस कर ली एक तो। अच्छा दूसरी बात हम ये डिस्कस कर रहे थे कि ये जो चारों टाइप है, मतलब रिक्वेस्ट की कोई सी भी टाइप हो, उस रिक्वेस्ट के अंदर क्या होता है, एक अदद होता है हेडर, एक अदद होती है उसकी बॉडी, ठीक है, एक अदद उसका हेडर, एक अदद उसकी बॉडी। हेडर के अंदर क्या होता है, हेडर के अंदर होता है कि इस रिक्वेस्ट में क्या मौजूद है, ठीक है, वो लिखा हुआ होता है, या मेटा डेटा भी कहते हैं उसको। मेटा डेटा कोई बता सकता है कि क्या मेटा डेटा का मतलब क्या होता है? कोई भी बताना चाहे।
It's identifying data.
Identifying data, के डेटा के बारे में इंफॉर्मेशन जो होती है उसको हम मेटा डेटा कहते हैं, ठीक है। तो हर रिक्वेस्ट के अंदर एक अलग हेडर होगा, ठीक है, उसके अंदर क्या लिखा हुआ होता है, उसके अंदर ये लिखा हुआ होता है, हाँ, डेटा के बारे में डेटा, उसको हम मेटा डेटा कहते हैं।
डाटा के बारे में डाटा है ना?
तो हर रिक्वेस्ट के अंदर एक हेडर होगा। अच्छा, उस हेडर के अंदर असल में जो जब आप रिक्वेस्ट करते हैं इंटरनेट के ऊपर तो आपकी जो रिक्वेस्ट है ना, वो क्योंकि तारों के ज़रिए जाती है, ये बहुत समझना इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपकी जो रिक्वेस्ट है वो तारों के अंदर से होती हुई जाती है। तो जब तारों के अंदर से होते हुए जाती है तो तारों के अंदर से ना एक ही डेटा है जो जा सकता है, और वो डेटा कौन सा है? वो है बाइनरी। तारों के अंदर से अगर आपको भेजना है ना डेटा, तो सिर्फ़ एक ही फॉर्म है डेटा की जो तारों के अंदर से जा सकती है, वो है बाइनरी। ठीक है, तो आप असल में जो रिक्वेस्ट करते हैं क्लाइंट के ऊपर से, वो सर्वर तक जो पहुँचता है ना, वो तारों के ज़रिए पहुँचता है। तो आपकी रिक्वेस्ट को बाइनरी में कन्वर्ट कर दिया जाता है, सही है, बाइनरी में कन्वर्ट कर दिया जाता है। अब वो बाइनरी में कन्वर्ट होने के बाद ना वो पैकेट्स, पूरा पैकेट तैयार होता है और पैकेट की सूरत में वो जा रहा होता है। तो वो जो पैकेट है ना, वो रास्ते में किसी को खोलना अलाउ नहीं होता है कि उस पैकेट को कोई खोल के देख सके, ठीक है, उस पैकेट को कोई खोल के देख नहीं सकता, लेकिन उसके साथ जो हेडर है ना वो पब्लिक होता है, उसको सब लोग देख सकते हैं। अच्छा, तो हेडर के अंदर क्या बात होती है? रिक्वेस्ट का टाइप या मेथड जो भी हम डिस्कस कर चुके हैं, उसके अंदर किस टाइप का डेटा है, जेसन डेटा है या टेक्स्ट डेटा है या इमेज है, इस तरह की डिटेल होती है उसके अंदर, ठीक है। तो जहाँ जहाँ से भी, अच्छा फिर रिक्वेस्ट कहाँ से आ रही है और कहाँ जा रही है, ये भी हेडर में होता है। तो जहाँ जहाँ से आपकी रिक्वेस्ट गुजरेगी ना, वहाँ वहाँ पे वो पैकेट जहाँ जहाँ से गुजरेगा, तो पैकेट के ऊपर जो हेडर है ना आपके, वो सब लोग उसको पढ़ेंगे और मॉडिफाई भी कर सकता है अगर कोई चाहे तो, ठीक है। रास्ते में कोई चाहे तो उस पैकेट को मॉडिफाई भी कर सकता है कि कहाँ से रिक्वेस्ट आ रही है और कहाँ को जा रही है, वो चेंज हो सकता है। हर रिक्वेस्ट के अंदर ये होगा। अच्छा, लेकिन जब आप गेट की रिक्वेस्ट करते हैं तो उसमें आप बॉडी को एम्प्टी रखते हैं हमेशा, बॉडी का इस्तेमाल नहीं करते आप, ठीक है। गेट की रिक्वेस्ट में बॉडी का इस्तेमाल नहीं करते आप, ये एक रूल है। ये एक रूल इस वजह से है कि आमतौर पे जब गेट की रिक्वेस्ट करते हैं हम, तो हमारे पास क्या होता है, सिर्फ एक यूआरएल होता है, यानी जैसे आप गए और आपने गूगल डॉट कॉम लिखा, तो गूगल डॉट कॉम असल में आप गेट की रिक्वेस्ट कर रहे हैं, लेकिन आप बॉडी कैसे लिखेंगे, सही है ना, तो सिर्फ गूगल डॉट कॉम आप कर रहे होते हैं। खैर ये चीज़ें हम ज़्यादा डिटेल में पढ़ेंगे जब हम सर्वर एक्चुअल में लिखने पे आएँगे, ठीक है। लेकिन अभी पॉइंट समझने वाला ये है कि हर रिक्वेस्ट का एक अदद हेडर होता है, एक अदद उसकी बॉडी होती है, और हेडर जो होता है वो पब्लिक होता है, सही है, रास्ते में कोई भी उसको मॉडिफाई कर सकता है, कहाँ जा रही है रिक्वेस्ट और कहाँ से आ रही है और क्या लेके आ रही है, वो सब उसमें लिखा हुआ होता है। उसका साइज क्या है, मतलब दो जीबी की फाइल है या दो जीबी दो एम बी की फाइल है, वो हेडर में सब लिखा हुआ होता है। अच्छा, ये बात समझ में आ गई। अब नंबर थ्री बात है बहुत इंपॉर्टेंट। नंबर थ्री बात ये है कि <coughs> एक हमने सर हेडर की डिटेल समझना ज़रूरी है। नहीं, हेडर की जितनी डिटेल बता दी बस इतना काफ़ी है। ये भी मैंने कुछ थोड़ा आपके कॉन्टेक्स्ट के लिए बता दिया कि आपको ये क्योंकि इतना तो पता होना ही चाहिए, इससे ज़्यादा मेरे ख्याल है पता होने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, तीसरी बात आप सुन लें क्या है, वो हम करके इंशाल्लाह क्लास को ख़त्म करते हैं, ठीक है। उसके लिए मैं स्क्रीन शेयर करता हूँ, बल्कि स्क्रीन शेयर करने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही बस नोट कर लें आप सब लोग। अच्छा जी, प्रिंसिपल्स ऑफ REST api, ठीक है जी।
सर स्क्रीन शेयर कर दें।
नहीं, बस मैं पांच पॉइंट्स बता रहा हूँ और इस पॉइंट को हम नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह कंटिन्यू इसी पॉइंट से, पांच पॉइंट से करेंगे हम। पांच ऐसे प्रिंसिपल्स हैं जो एक सर्वर के अंदर अगर हों, ठीक है, जरूरी नहीं है कि वो हर सर्वर में हो, लेकिन अगर वो किसी सर्वर में वो पांच चीजें मौजूद हों तो हम उसको कहते हैं रेस्टफुल सर्वर, ठीक है, वो रेस्टफुल सर्वर हम उसको कहते हैं। अब ये रेस्ट जो है वो चार अलग अलग वर्ड है, R E S T, RESTful server, ठीक है, ये REST APIs भी कहते हैं उसको। तो पांच वो क्वालिटीज कौन सी हैं जो अगर किसी भी सर्वर में हो तो उसको हम REST api कह सकते हैं। अच्छा, कुछ लोग, कुछ लोग ऐसा समझते हैं कि शायद जो नोड जेएस में लिखे गए सर्वर हैं उनको हम REST api कहते हैं, ठीक है, ऐसा नहीं है। आमतौर पे REST API Node JS में लिखते हैं लोग, लेकिन जरूरी नहीं है ऐसा। किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में आप REST API लिख सकते हैं, ठीक है। शर्त ये है कि वो पांच क्वालिटीज जो हम अभी डिस्कस करने जा रहे हैं वो इसके अंदर मौजूद हों। मैं जस्ट अभी नाम लूंगा और एक एक जुमला उस पर कहूंगा और हम ये इंशाल्लाह रिवाइज दोबारा से करेंगे, हम दोबारा से किसी ना किसी पॉइंट पे ये पांचों डिस्कस करेंगे। नंबर एक, यूनिफॉर्म इंटरफेस, ठीक है। यूनिफॉर्म इंटरफेस का मतलब क्या है कि अगर आपके पास पोस्ट है, ठीक है, आपके पास क्या है, पोस्ट, जैसे फे-, फेसबुक टाइप की कोई एप्लीकेशन आपने बनाई है, आपका क्लाइंट है और ये आपका सर्वर है। यहाँ क्लाइंट के ऊपर आपका कोई भी यूजर आता है, वो टाइप करता है अपनी पोस्ट और पोस्ट का बटन दबा देता है, तो उसका जो यूआरएल है वो एक यूआरएल होगा, एक खास तरीका होगा उसको लिखने का, ठीक है। वो क्या तरीका होगा आपके address slash API slash post, ठीक है, पोस्ट होगा। अच्छा, जब उस पोस्ट को एडिट किया जाएगा ना, उसका यूआरएल उसका सेम रहना चाहिए, यानी जो चार ऑपरेशन होंगे किसी भी रिसोर्स पे उसका यूआरएल सेम होना चाहिए, ठीक है। स्लैश पोस्ट, लेकिन अब मेथड हो जाएगा डिलीट क्योंकि पोस्ट डिलीट की जा रही है। स्लैश पोस्ट, लेकिन अब मेथड हो जाएगा गेट क्योंकि उस पोस्ट को गेट किया जा रहा है, ठीक है। फिर स्लैश पोस्ट, लेकिन मेथड हो जाएगा पुट क्योंकि अब उसको मॉडिफाई किया जा रहा है किसी पोस्ट को, एग्जिस्टिंग पोस्ट को, ठीक है। तो यूआरएल सबके सेम रहेंगे, चारों के सेम रहेंगे, ठीक है। अच्छा, और भी कोई ऑपरेशन अगर उस पर हो रहा है इन चारों के अलावा, जैसे डिलीट ऑल हो रहा है, अगर डिलीट ऑल बल्क डिलीट, तो उसमें भी यूआरएल सेम रहेगा आपके, ठीक है, एस लग जाएगा लास्ट में बस, ठीक है। अच्छा, एक नंबर बात ये हो गई। दूसरी बात, हम्म, अच्छा। यार ये कहीं और पहुँच गया मेरा वो। हाँ वापस आ गया। Client server decoupling client server decoupling का मतलब ये है कि मेरे पास एक सर्वर जो बना हुआ है, वो क्लाइंट के साथ ना ऐसे ऐसे जुड़ा हुआ नहीं अलग अलग हो। अलग अलग होने का मतलब ये है कि ऐसा नहीं है अलग अलग मशीनों पे डिप्लॉय ऐसा नहीं है। मतलब इसका ये है कि इस सर्वर को इस क्लाइंट के अलावा कोई दूसरा भी अगर कॉल करना चाहे मतलब एक मोबाइल ऐप है, एक वेब एप्लीकेशन है और एक आईओटी की डिवाइस है, ये तीनों चाहें तो इस सर्वर को कॉल कर सकते हैं और ये सर्वर तीनों के लिए इक्वली बिहेव कर रहा है, ठीक है? ऐसा ना हो कि ये सर्वर सिर्फ़ एक क्लाइंट है, उसके साथ फिक्स है और यही उसको कॉल कर सकता है, ऐसा ना हो, ठीक है? ये हो गई बात। अच्छा जब ये ऐसा नहीं होगा तो असल में ये इस तरह से अचीव किया जाता है कि कोई भी क्लाइंट जब सर्वर को कॉल करेगा, कोई भी क्लाइंट, चाहे वो वेब हो, चाहे मोबाइल हो, चाहे आईओटी की कोई डिवाइस हो, कोई भी चीज, या चाहे स्मार्ट वॉच हो कोई, या कोई स्मार्ट फ्रिज हो, वो इस एपीआई को जब कॉल करेगा, ठीक है, आजकल स्मार्ट फ्रिज भी क्या है, वो वेदर का डेटा दिखा रहे होते हैं, तो वेदर का डेटा वो कहाँ से लाते हैं, किसी सर्वर से खींच के ला रहे होते हैं, सही है, डॉलेंस है तो डॉलेंस का कोई सर्वर होगा, वहाँ से वो डेटा आता होगा। तो अब ये जो सर्वर है ना, ये यानी डीकपल हो रहा है, तो अब ये कोई तरीका तो बनाना पड़ेगा। तो ये सर्वर कहता है कि भाई मुझे आप भेजें जेसन में रिक्वेस्ट, यानी रिक्वेस्ट में जैसे आप जाहिर है टेम्परेचर जब मांग रहे हैं तो आपको सिटी भी बतानी पड़ेगी कि अभी कौन सा सिटी में ये फ्रिज पड़ा हुआ है, ठीक है, या लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड बताना पड़ेगा, वो इसको जेसन में भेजूँगा मैं क्लाइंट से, और ये रिस्पॉन्स भी जेसन में करेगा, ठीक है। तो ये इस तरह से ये अलग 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 रहेंगे, कोई भी इसको जेसन भेजे वो इसको रिस्पॉन्स करेगा, ठीक है। अब ये सर्वर क्या हो गया है, ये एक ऐसा सर्वर हो गया है कि कोई भी इसको कहीं से भी जेसन में भेजेगा, जैसा जेसन इसको चाहिए रिक्वायर्ड है, तो इसको वो रिप्लाई कर देगा उसी जेसन के फॉर्मेट में जिस तरह से ये देता है, ठीक है। तो ये अलग अलग रहेंगे। लेकिन नंबर दो ये हो गया हमारी quality. Number three, stateless. Stateless वाली जो बात है ये हम डिटेल में डिस्कस करेंगे once we deploy proper server या कोई हम ऐप बना लेंगे जब, तो ये स्टेटलेस हम दोबारा से डिस्कस करेंगे एक पॉइंट पे। स्टेटलेस का मतलब ये कि मेरा जो सर्वर है ना, ये इसके अंदर कोई ऐसा वेरिएबल नहीं होना चाहिए कि जो इसकी स्टेट मेंटेन कर रहा हो मेरे सर्वर की, ठीक है। क्या मतलब है उसका? मतलब मैं अगर ये हरकत करता हूं कि एक यूजर आता है और मैंने अपने सर्वर में ना एक काउंटर के नाम से वेरिएबल बनाया हुआ है, सही है। मैंने क्या किया है, काउंटर के नाम से वेरिएबल, जब भी कोई यूजर सर्वर को हिट करता है ना, मैं काउंटर में वन प्लस कर देता हूँ। अब two three four five six, अब मेरा काउंटर बढ़ता चला जा रहा है, ठीक है। लेकिन ये काम मुझे नहीं करना।
ठीक है? स्टेटलेस का मतलब ये होता है कि एक रिक्वेस्ट आए, वो प्रोसेस हो और उसका रिस्पॉन्स वापस चला जाए। अब उसके बाद सर्वर क्रैश भी हो जाए तो फ़र्क ना पड़े। लेकिन ऐसी सूरत में जब मैंने काउंटर बनाया हुआ है उस पर तो क्या होगा कि रिक्वेस्ट आई, रिस्पॉन्स वापस गया, लेकिन वो जो 384 मेरा काउंटर हुआ हुआ है ना, वो एक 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 डेटा है। किसी भी वजह से अगर मेरा सर्वर रीस्टार्ट हुआ या सर्वर क्रैश हुआ तो वो डेटा ज़ाया हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह का कोई डेटा मुझे सर्वर पर नहीं रखना है। इसके लिए सही जगह क्या है? डेटाबेस। कोई भी ऐसा डेटा जो आपको मेंटेन रखना है, जो डेटा सेव रखना है, वो सर्वर पे होगा। वो डेट सर्वर के सॉरी वो डेटाबेस के अंदर होगा, सर्वर में नहीं होगा, क्योंकि सर्वर कभी भी क्रैश हुआ तो वो डेटा आपका जाया हो जाएगा। इसके अलावा भी बहुत सारी रीजंस हैं जिसकी वजह से हम स्टेटलेस रखते हैं। ठीक है, हम ये दोबारा इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे स्टेटलेस वाले कॉन्सेप्ट को। ठीक है, अच्छा ये तीन हमने पॉइंट डिस्कस कर लिए हैं। अच्छा, नंबर फोर पॉइंट है कैशेबल। कैशेबल जो है ना, इसके लिए आपको कुछ करना नहीं पड़ता। ये गूगल क्रोम और जो आजकल मेजर ब्राउजर्स हैं वो खुद ये काम कर रहे होते हैं कि अगर एक यूआरएल से कोई इमेज गेट हुई है, ठीक है, तो अगली बार वो उसको क्या कर लेते हैं, कैशे कर लेते हैं। आप नोट कीजिएगा, अगर आपने कोई वेबसाइट खोली तो पहली दफा जब खुलती है तो वो थोड़ा टाइम लेती है, लेकिन आप फौरन ही उसको अगर रिफ्रेश करेंगे ना दोबारा तो वो फौरन लोड हो जाती है, क्योंकि वो इमेजेस जो एक बार लोड हो चुकी हैं वो दोबारा नहीं होती हैं वो लोड। ठीक है, तो चीजें कैशेबल होती हैं, होनी चाहिए। तो इसके लिए आपको एडिशनली कुछ करना नहीं होता, ये गूगल क्रोम और इस तरह के जो ब्राउजर्स हैं ये खुद से कर रहे होते हैं। हाँ, लेकिन आपको क्या करना होता है, आपको ये करना होता है कि एक यूआरएल पे जो रिसोर्स आप भेज रहे हैं, अगली दफा भी अगर उस यूआरएल को हिट किया जाए तो वही रिसोर्स आए, ऐसा ना हो कि रिसोर्स चेंज हो रही हो। ठीक है, इस चीज का ख्याल रखेंगे तो कैशेबिलिटी हमारा सेट हो जाता है। अच्छा, नंबर पांच पॉइंट जो है हमारा, there may be number of different intermediaries in the communication loop. REST API need to be designed so that neither the client or server can tell whether it is communicate with end application or an intermediate. अच्छा, पांचवा जो पॉइंट है ये थोड़ा सा समझने के एतबार से मुश्किल है, लेयर्ड सिस्टम आर्किटेक्चर। ठीक है, लेयर्ड सिस्टम आर्किटेक्चर का मतलब ये है कि इस वक्त जो मौजूदा इंटरनेट है वो आ, वो बड़ा कॉम्प्लेक्स है। ठीक है, वो बहुत ही कॉम्प्लेक्स एक सिस्टम है। अच्छा, अब लेयर्ड सिस्टम में ना जब आपका क्लाइंट सर्वर को रिक्वेस्ट भेजता है ठीक है, आपका क्लाइंट जब सर्वर को रिक्वेस्ट भेजता है तो और कोई इमेज अगर मंगवा रहा है, राइट, सर्वर को रिक्वेस्ट भेजी, कोई इमेज अगर मंगवा रहा है, तो बीच में ना बहुत सारे इंटरमीडिएट सर्वर्स भी मौजूद होते हैं, ठीक है, जो क्या करते हैं आपके डेटा को कैशे कर लेते हैं। मिसाल के तौर पे आपके मोहल्ले की जितनी रिक्वेस्ट है ना, वो सारे आपके जो केबल ऑपरेटर है उसके सर्वर से होके गुजरती है, ठीक है। जो केबल इंटरनेट यूज करते हैं उनकी उनकी बात कर रहा हूँ कि आप पूरे मोहल्ले से जो भी रिक्वेस्ट करता है ना, क्या रिक्वेस्ट करता है, Apple dot com, Apple dot com की जो रिक्वेस्ट करता है वो एक इंटरमीडिएट सर्वर से होके गुजरती है। अच्छा, उस सर्वर का काम क्या होता है कि रिस्पॉन्स में जो भी कुछ आ रहा है ना उसको वो कैशे कर लेता है अपने पास, ठीक है, उसको वो अपने पास कैशे कर लेता है। और उस कैशे करने की वजह से होता ये है कि अगर मोहल्ले में किसी एक बंदे ने ना एप्पल डॉट कॉम खोल लिया अगर, तो वो पूरा वेब पेज उसके सर्वर में कैशे हो जाता है for a certain time period, ठीक है, पाँच घंटे, छह घंटे, चौबीस घंटे, उसके लिए वो क्या होता है उसमें कैशे हो जाता है। अब जब मोहल्ले में किसी दूसरे बंदे ने एप्पल डॉट कॉम खोला ना, तो वो एप्पल डॉट कॉम के सर्वर से डेटा नहीं आता, वो इसके सर्वर में से आ जाता है बीच में से, ठीक है। तो आपका जो सिस्टम है वो ऐसा होना चाहिए कि आपके सिस्टम, क्योंकि कैशेबल है आपका सिस्टम, ठीक है, तो आपके सिस्टम से जब आप रिक्वेस्ट करें अपने सर्वर पे और रिक्वेस्ट सर्वर तक ना गई हो, बीच में से ही रिस्पॉन्स वापस आ गया हो, तो आपको उससे कोई फर्क ना पड़े, ठीक है, आपको उससे कोई फर्क ना पड़े। अच्छा, इसी तरीके से सर्वर तक जब रिक्वेस्ट पहुंचती है तो वो आप ये एज्यूम करेंगे डायरेक्ट क्लाइंट से वो नहीं पहुंचेगी, ठीक है, वो कहीं इंटरमीडिएट में से भी, बीच में से भी आ सकती है, ठीक है, क्यों कि जो जो सर्वर है जिसने एप्पल डॉट कॉम को कैशे किया हुआ है, वो सर्वर क्या करेगा, वो हर 24 घंटे पे एक दफा हिट करेगा एप्पल डॉट कॉम को चेक करने के लिए कि कहीं वो अपडेट तो नहीं हो गई, या हर एक घंटे बाद रिक्वेस्ट करेगा। तो अब ये रिक्वेस्ट जो जा रही है ना, अच्छा ये ये भी चीज most of the time Google Chrome के लेवल पे हो रही होती है, आपको इसके लिए कुछ करना नहीं होता, बट ये पांच ऐसी प्रॉपर्टीज हैं जो किसी भी सर्वर में अगर मौजूद हों तो हम क्या कहते हैं कि ये सर्वर जो है वो रेस्टफुल सर्वर है, ये REST api है। अच्छा, डेवलपर के करने की इसमें से कौन सी चीज है और जिनका बहुत ही ज्यादा ख्याल रखना पड़ता है, वो नंबर एक है, एक तो यूनिफॉर्म इंटरफेस, ठीक है, कि यूआरएल सबके सेम होने चाहिए, एक जैसे होने चाहिए, यानी एक रिसोर्स पे जो भी ऑपरेशन हो रहे हैं उसके यूआरएल आपके सेम होने चाहिए। नंबर दो, क्लाइंट सर्वर डीकपलिंग, ये डेवलपर का काम है और वो भी आर्किटेक्चर शुरू में बिल्कुल डिसाइड करने की चीज है कि ऐसा होगा। अच्छा, नंबर थ्री, स्टेटलेस, इस पे स्टेटलेस का बहुत ही ज्यादा ख्याल रखना पड़ता है डेवलपर को। अच्छा, चौथी जो चीज है वो स्टेट कैशेबल, कैशेबल वाला जो काम है वो आमतौर पे फ्रेमवर्क जो एक्सप्रेस आपका फ्रेमवर्क है, आप एक्सप्रेस के फ्रेमवर्क से कोई भी फाइल भेजेंगे ना वो ऑटोमेटिकली कैशेबल होती है, ठीक है। फिर गूगल क्रोम पे पहुंचेगी तो वो खुद उसको कैशे करेगा, वहां पे भी आपको कुछ करना नहीं है, ठीक है। तो ये जो नंबर फोर पॉइंट है कैशेबल, ये आपको कुछ इसके लिए खास नहीं करना होता, ये फ्रेमवर्क के लेवल पे हो रहा होता है। और नंबर फाइव जो है, जो लेयर्ड आर्किटेक्चर, उसके लिए भी आपको कुछ नहीं करना होता। ये एक्सप्रेस और नोड जेएस के लेवल पे ना ये काम हुआ हुआ है कि रिक्वेस्ट कहीं से भी आए उसको फर्क नहीं पड़ता। अच्छा, ये मैं बात इस वजह से कह रहा हूँ कि जब रिक्वेस्ट सर्वर पे पहुंचती है ना तो उसके हेडर में बहुत सारी आईपी एड्रेसेस होते हैं कि कहाँ कहाँ से ये गुजरता हुआ आया ना, उन सबके आईपी एड्रेसेस होते हैं उसके पास, ठीक है। तो वो एक्सप्रेस संभाल लेता है, नोड जेएस संभाल लेता है कि रिक्वेस्ट कहाँ से आई है कहाँ से नहीं आई। हम अपने पास ये देखते हैं कि भाई उसने जो टोकन लेकर आया है रिक्वेस्ट वो सही टोकन है, हम रिस्पॉन्स कर देते हैं, खत्म बात, हमारा मसला खत्म हो जाता है, ठीक है। तो ये पांच हमने प्रिंसिपल्स, आप सिंपली गूगल पे जाके लिखेंगे कि प्रिंसिपल्स ऑफ REST api, तो ये पांच पॉइंट आपको सब जगह मिल जाएंगे सारे आर्टिकल्स में। इसको प्लीज एक दफा सब लोग पढ़ लीजिएगा, इंशाल्लाह आपसे मुलाकात रहेगी फिर अगली क्लास में, ठीक है जी। अल्लाह हाफिज।
अल्लाह हाफिज़।
अच्छा दोस्त, आपको वो आ, ये फीस मिल गए?
हम्म।